Hello guys, how are you all? Welcome back to my channel. Hopefully आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, सेफ होंगे। तो happy Makar Sankranti to all of you. वैसे तो इसके डिफरेंट नेम है डिफरेंट स्टेट में, बट आज मैं आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। उसी के साथ मैं आज आप सभी के लिए बंगाली स्पेशल Dudh Puli Pitha लेके आई हूँ, जो कि सभी बंगालीज घर में तो आज ज़रूरी बनता है और उसी को, और ये बहुत ही अच्छा टाइम होता है बंगालीज़ के लिए बनाने के लिए। तो चलिए अब हम रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे नारियल लिया है, जिसको मैंने बहुत ही अच्छे से ग्रेट किया है और यहाँ पे मैंने दो नारियल लिए हैं। तो अब यहाँ पे हम कढ़ाई लेते हैं, उस पर अब मैंने यहाँ पे दो कप चीनी लिया है, जिसको हमको अच्छे से, बहुत ही अच्छे से उसको चलाते रहना है। और अब हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं जो हम लोगों ने नारियल को ग्रेट किया था, अब हम उसको ऐड करते हैं इसके अंदर। तो अब यहाँ पे देखिए फ्रेश नारियल लिया है, जिसको हम लोगों ने अच्छे से ग्रेट किया था। तो इसको आपको अच्छे से चीनी के साथ उसको मिलाना है ताकि बहुत ही अच्छे से वो एकदम से मिल जाए। और यहाँ पे आप यहाँ पे आप देखिएगा कि आपको नारियल को ना बहुत ही अच्छे से एकदम से उसको बहुत ही फाइन एकदम से ग्रेट करना है, ओके। तो अब आपको चीनी के साथ इसको अच्छे से एक मिक्स देना होगा ताकि मिक्स जो चीनी है वो हर नारियल के अंदर अच्छे से जा सके। तो अब आपको थोड़ा टाइम इसको सौटे करते करते उसी के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी देर के बाद गुड़, ओके। तो वैसे तो कोलकाता में इस समय ठंड के टाइम पे एक गुड़ पावा मिलता है, उसको बोलते हैं नॉलेन गुड़ बोला जाता है। तो आप यहाँ पे चाहो तो नॉर्मल गुड़ भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने करीबन हाफ कप यहाँ पे मैंने गुड़ लिया था, क्योंकि गुड़ डालने से क्या ना इसका जो टेस्ट होता है ना वो और भी थोड़ा सा एनहेरेंस होता है, ओके। तो इसको आपको दो मिनट तक अच्छे से चलाते रहना है और जो गुड़ है जब तक वो अच्छे से मेल्ट ना हो जाए और कोकोनट को एक बाइंडिंग ना दे दे तब तक आपको इसको अच्छे से चलाते रहना है। तो अभी आप देखिए कि गुड़ कितने अच्छे से मेल्ट हो गया है and look at the colour guys, कितना प्यारा कलर आया है। तो आप भी ज़रूर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आज आपने आपके स्टेट में या फिर आप कहाँ के हो और आज आपने स्पेशल क्या बनाया है आपके घर पे। हम स्पेशली आज के दिन ये Dudh Puli Pitha जो होता है ना वो बनाते हैं। तो आज आप क्या बनाने जा रहे हो आप भी ज़रूर मेरे को कमेंट करके करके बताइएगा। तो अभी आप देख ही पा रहे होंगे कि जो गुड़ है वो कितना अच्छा मतलब कलर आ गया है। और इसको आपको क्या है ना थोड़ा सा चलाते रहिए, बट बी केयरफुल गाइस, ये जैसे चिपकना नहीं चाहिए। तो अभी ये हो चुका है, अब मैं इसको प्लेट में सर्व करती हूँ। तो अभी आप देखिए look at the colour guys, and अभी आप देख ही पा रहे होंगे थोड़ा सा गीला था। तो अभी इसी के साथ मैंने सेम पैन में पानी लिया है। ओके, आपको इसको थोड़ा मतलब बिल्कुल भी धोना नहीं है, कुछ नहीं, आपको सेम कढ़ाई में पानी लेना है करीबन दो कप। उसी के साथ यहाँ पे आपको लेना है 400 ग्राम, मतलब करीबन दो कप आपको यहाँ पे सूजी लेना है। तो यहाँ पे आप पतला वाला भी सूजी ले सकते हो, मोटी वाली भी ले सकते हो, according to you guys. But आपको इसको क्या करना है, इसको अच्छे से चलाते रहना है, ठीक है। एंड इसमें आपको और पानी बिल्कुल भी ऊपर से ऐड नहीं करना है, इसमें आपको गर्म पानी ही के साथ ही आपको इसको बनाना है। ओके, ठंडा पानी बिल्कुल भी मत लीजिएगा। आप चलाते चलाते देखोगे कि जो सूजी है ना वो बहुत अच्छा एकदम थिक हो जाएगा। तो जैसे ही थिक हो जाए ना तो इसको आपको अच्छे से चलाते रहना है और इसका फ्लेम अब आपको ऑफ़ कर देना है। फ्लेम ऑफ करने के बाद आप इसको थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर रख दीजिए, वरना आपकी हाथ जल सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था, मैंने यहाँ पे सेम पैन यूज़ किया है। अब मैंने सेम पैन में यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है। ओके गाइस, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे के सारे मेज़रमेंट दे दूँगी, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। अब इसी के साथ मैंने यहाँ पे किया ऐड किया है दो कप, दो छोटे कप यहाँ पे मैंने चीनी का ऐड किया है। तो दूध को अब चीनी को आपको स्लो फ्लेम पे छोड़ देना है ताकि वो अच्छा एक बॉयल दे और हमें जो क्रीम, जो हमको एक दूध का वो क्रीमीनेस चाहिए, इसको ना ही आपको ज़्यादा सुखाना है ना ही ज़्यादा रनी रखना है। इसको आप अच्छे से चलाते चलाते आप देखो कि इसमें एक बॉयल आएगा। वो बॉयल आने के बाद इसको आपको थोड़ी सी देर स्लो फ्लेम पे छोड़ देना है और ये एकदम से जितना भी सब चीज़ होगा सब एकदम से स्लो फ्लेम पे ही होना चाहिए। तो अभी ये होते, अभी आप देख ही पा रहे होगे कि मैं किस तरह इसको चला रही हूँ ताकि हमारा जो हमने जो दूध लिया है वो एकदम भी कढ़ाई पे ना चिपके। तो लुक एट द गाइस, अभी देखिए आप नारियल कितना सूख गया है। तो इसी के साथ साथ फिर से देखिए मैं फिर से थोड़ा सा दूध चला रही हूँ। तो थोड़ा सा देखिए आप साइड में भी देख ही पा रहे होंगे कि जो मलाई है वो आनी चालू हो गई है। तो इसका मतलब जो दूध है वो थोड़ा थोड़ा थिक होना चालू हो रहा है। तो इसी के साथ साथ आप अब देखिए कि जो हम लोग ने जो वो पीठा का जो वो बनाया था, डो बनाया था, वो क्या हो गया ना, थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो आप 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 क्या कीजिए, हाथ में थोड़ा सा घी लीजिए, उसको एक अच्छा सा एक डो बनाइए। ओके, तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो लेमन साइज़ के बॉल्स होते हैं ना, उस तरह आपको इसके बॉल्स बनाने हैं और हल्के हल्के हाथों से आपको इसको रोल करना है। ओके, अपने आप हाथ ही देखिए, हाथ से ही जस्ट आपको अपने फिंगर से ही आपको इसको गोल गोल घुमाते से कचौरी बनाते हैं ना, एग्जैक्टली वो वैसे ही बनने वाली है। ओके, तो यहाँ पे आपको ऐसे एक बॉल टाइप का रोल बनाना है। उसी के अंदर जो हम लोगों ने जो वो स्टफिंग रेडी की है, वो स्टफिंग इसके अंदर जस्ट ऐड करना है एंड इसको एक लॉक देना है। ठीक है गाइस, इसको आपको अच्छे से एक लॉक देना है, वरना ये दूध में जाके ये निकल सकता है। तो इसको आप अच्छे से लॉक कीजिए। लॉक करने के बाद आप देख ही पा रहे होंगे कि कितने सॉफ्टली हम लोग को इसको लॉक करना है। ओके, तो इसी तरह आप अपने जितने भी बैचेस हैं वो सब कंप्लीट करके आप रखिए। उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट दिखाती हूँ कि हम क्या करेंगे अब। तो यहाँ पे आप, आप देखिए, यहाँ पे जितने भी सारे हैं ना वो हम लोगों ने कर लिए हैं और ये हाफ साइज़ जो बोलते हैं ना मून, हाफ मून शेप में ये बनता है। और अब आप देखिए दूध में भी बहुत अच्छा एक बॉयल आ चुका है। तो अब हम आस्ते स्लोली स्लोली क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा चलाते रहेंगे। एंड ट्रस्ट मी गाइस, आप इस रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको घर पे बहुत पसंद करेंगे गाइस। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है एंड बहुत ही हेल्दी भी बोला जा सकता है, क्योंकि इसमें हम यहाँ पे ना ही कोई फ्राई का यूज़ कर रहे हैं, कुछ भी हम इसमें अनहेल्दी कुछ भी नहीं है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी, आपको घर में बहुत पसंद करेंगे, देखिएगा। तो अब देखिए जो जितने भी हम लोगों ने वो Dudh Puli pitha जो बनाया है ना, अब हम इसको जस्ट सॉफ्टली आप उसको ऐड कर दीजिए दूध में। And one more thing guys, आप यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा वाला जो कढ़ाई होता है ना वो लीजिएगा और थोड़ा मोटा वाला लीजिएगा। तो ये जो रेसिपी है देखिए, अब आप तो देख ही पा रहे होंगे, ये रेसिपी एक्चुअली मेरी मदर इन लॉ की रेसिपी है, बहुत ही फेमस है और बहुत ही अच्छी बनाती हैं ये रेसिपी वो। तो इसलिए मैं चाहती थी कि मेरे जो व्यूअर्स हैं इस चीज़ को वो देखें, उनको भी पसंद आए तो वो ज़रूर ट्राई करें अपने घर पे। बहुत ही बेसिक से हम लोगों ने ये रेसिपी मैं आप लोग के सामने लेके आई हूँ। तो अभी आप देख ही पा रहे होंगे कि दूध भी जो है ना वो बहुत ही थिक हो गया है। तो अभी जस्ट आपको क्या करना है, just within two to three minutes आपको जस्ट उसको थोड़ा सा देर और चलाना है।
उसके बाद आप और क्योंकि जितना देर ये गैस फ्लेम के ऊपर रहेगा ना उतना वो ज़्यादा फिर वो ये होता जाएगा, मतलब क्या बोलते हैं उसको, ठीक होता जाएगा। <laughs> ओके, तो अभी हमारा दूध पुली जो पीठा है वो अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर मैंने ऐड किया है और अभी वो बन के तैयार है। तो अब यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ करती हूँ। तो Dudh Puli pitha जो है वो एकदम से बन के तैयार है। और अब हम चलते हैं इसको सर्व करने के लिए। गाइज़ इधर आप ठंडा सर्व करोगे ना तो और भी टेस्टी लगेगा। तो बट मैं आपको थोड़ी देर के बाद रूम टेम्परेचर पे आया है, अब मैं आपको दिखा रही हूँ। बट अगर आप सुबह बनाते हो और अगर आप शाम तक देखोगे ना, पूरी रबड़ी वाली टेक्सचर इसमें आने वाली है गाइज़। तो देखिए बहुत ही अच्छी है। सो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी ये रेसिपी। होपफुली आपको ये Dudh Puli pitha बहुत ही पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल पे मैं बच्चों के एजुकेशन वीडियोस भी अपलोड करती हूँ। So thank you.